नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। जी हाँ दोस्तों, Bihar SSC inter level यानी कि 2014 में जो फॉर्म भरा गया था उसका जो रिजल्ट आया है प्री का और मेंस का जो एग्ज़ाम होना है उसके लिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए लिंक जो है आज एक्टिवेट होने वाला है और आज ये नोटिफिकेशन नई जारी कर दी गई है बिहार एसएससी के द्वारा। देख लीजिए यहाँ पे 28 फरवरी 2020 कल रात में नोटिफिकेशन अपलोड किया गया है जो कि आज शो हो रहा है। आज 29 फरवरी 2020 से बिहार एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर ये जो नोटिस है शो हो रहा है, आप डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। तो चलिए इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं और जानते हैं कि पूरी डिटेल आपका मेंस के एग्ज़ाम कब से होगा, कितना फॉर्म फीस लगेगा और आगे का सिलेबस क्या रहेगा मेंस के एग्ज़ाम का और सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, पूरी आपको डिटेल देंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। आगे आने वाली बिहार एसएससी से संबंधित कोई भी सूच, कोई भी नई सूचना सबसे पहले पाने के लिए आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। लाइन पर बने रहें हमारे साथ। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, ये डाउनलोड हो चुका है बिहार कर्मचारी चयन आयोग आवश्यक सूचना 28 फरवरी 2020 से निकल रात में अपडेट जो है जारी किया गया है। यहाँ पे लिखा गया है, प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 2014 में योग्य पाए गए अभ्यर्थियों से मुख्य परीक्षा हेतु आवेदन करने उपलब्ध पदों की रिक्तियों के आलोक में पदवार विकल्प का चयन तथा प्राथमिकताएं भर भरने हेतु दिनांक 28 फरवरी से 18 मार्च तक आवेदन ऑनलाइन आवेदन अंतिम आमंत्रित किए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए 28 फरवरी से लेकर के आपका 18 मार्च तक आवेदन आपको आमंत्रित किए गए हैं, यानी कि आपको फॉर्म अप्लाई करना है मेंस एग्जाम के लिए। एसएससी Bihar SSC 2014 इंटर स्तरीय परीक्षा का प्री का रिजल्ट आ चुका है। जिन कैंडिडेट्स का रिजल्ट आया है, जो लोग पास हो गए हैं, मेंस का एग्ज़ाम जिनको देना है वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए दिया गया है भरने हेतु आप 28 फरवरी से 18 मार्च तक आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। अब यहाँ पे लिखा गया है ऑनलाइन आवेदन करने से संबंधित विज्ञापन आयोग के website Bihar S S C dot B I H dot N I C यानी कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो मैंने इसके पहले आपको दिखाया था उस पर जाके विज्ञापन के साथ पदवार विकल्प पोस्ट कोड सहित अनुलग्न क तथा परीक्षा पद्धति एवं पाठ्यक्रम अनुलग्न ख के रूप में संलग्न है। नीचे में ये जो नोटिफिकेशन है आपको मैं दिखाऊंगा इसमें इसके बारे में पूरी डिटेल दी गई है। अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि विज्ञापन की सभी शर्तों एवं प्रक्रिया को ध्यानपूर्वक पढ़ने के उपरांत निर्धारित तिथि तक आवे, ऑनलाइन आवेदन समर्पित करना सुनिश्चित करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप ध्यानपूर्वक इस नोटिफिकेशन को पढ़ लें और अपना मेंस एग्जाम के लिए फॉर्म अप्लाई कर दें। अब यहाँ पे बात करते हैं ऑनलाइन आवेदन करने का तिथि जो आपको मैंने बता दिया उनतीस फरवरी, यानी आज से आप अप्लाई कर सकते हैं। अठारह मार्च तक आपका लास्ट डेट रहेगा और आपका परीक्षा शुल्क परीक्षा शुल्क जमा करने का सोलह मार्च तक ही है, ठीक है। और लास्ट डेट अप्लाई करने का, सबमिट करने का अठारह मार्च तक रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है कि जिनका यहाँ पे श्रेणी ए में जो आते हैं उनका शारीरिक क्षमता जांच वाले पद हैं। ये श्रेणी ए में जो पद हैं उनका शारीरिक क्षमता जांच होगा और श्रेणी बी में है जिसमें शारीरिक क्षमता जांच नहीं होगा। यहाँ पे देखिए क्लियरली लिख दिया गया है, आप पढ़ के देख सकते हैं, शारीरिक जांच नहीं होगी यहाँ पे श्रेणी बी में, श्रेणी ए में होगा। श्रेणी ए में जो भी पद आता है। उसके बाद प्रारंभिक परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन में प्रविष्ट बेसिक डिटेल यथा नाम, पिता का नाम, फोटो, लिंग, कोटि, जन्मतिथि, अस्थाई दिव्यांग की स्थिति आदि में कोई परिवर्तन नहीं होगा। जो आपने पहले से फॉर्म भर रखा है 2014 में, तो उसमें कोई चेंजिंग नहीं करना है। उसमें जो नया डिटेल भरना है वो आपको अलग से कॉल्यूम मिल जाएगा। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे फॉर्म फीस की बात करें तो देखिए यहाँ पे दे दिया गया है, लाइन पे बने रहे, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। फॉर्म फी आपको कितना लग रहा है मेंस का फॉर्म अप्लाई करने के लिए। लाइन पे बने रहे, मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे परीक्षा शुल्क की बात करें, पर परीक्षा शुल्क सामान्य वर्ग के लिए साढ़े सात सौ रुपये लगेंगे। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए जिसका जो बिहार, सिर्फ बिहार के अस्थायी निवासी होंगे उनका दो सौ रुपये लगेगा, ठीक है। बाकी बिहार राज्य के किसी, किसी भी वर्ग के महिला और पुरुष को साढ़े सात सौ रुपये लगेंगे, ठीक है। और यहाँ पे राज्य के अस्थायी निवासी, आरक्षित और अनारक्षित वर्ग महिला उम्मीदवार के लिए दो सौ रुपये परीक्षा परीक्षा शुल्क लगेगा। आप ऑनलाइन पेमेंट आपको करना है, ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई करना है, ठीक है। अब आपके सामने एक और बात आपको बता दे रहे हैं कि क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें तो चलिए इस पे अलग से मैं एक सेपरेट वीडियो बना रहा हूँ कि जिसमें आपको मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट से आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, और क्या क्वालिफाइंग मार्क्स रहेगा, इस पे अलग से मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।